दोस्तों, अक्सर आपने बॉलीवुड में देखा होगा कि बॉलीवुड के सुपरस्टार्स और उनके फैन के बीच में ही तनातनी हो जाती है, यानी कि आपस में ही झगड़ा हो जाता है और कई बार बॉलीवुड के सुपरस्टार्स अपने ही fans के साथ धक्का मुक्की भी करते हुए दिखाई देते हैं। और यही कारण है कि कई बार देखा जाता है कि बॉलीवुड के सुपरस्टार से उनके फैन इतने नाराज हो जाते हैं कि उनकी फिल्में देखना भी नहीं चाहते और उनकी इन्हीं हरकतों के कारण उनकी फिल्मों को बॉयकॉट भी करते हैं। लेकिन दोस्तों, अगर मैं आपको ये कहूँ कि बॉलीवुड के ही नहीं बल्कि साउथ के fans भी अपने सुपरस्टार से नाराज हो जाते हैं, तो क्या आप इस बात को मानोगे? मुझे पता है आप नहीं मानेंगे, लेकिन दोस्तों इस बार आपको मेरी ये बात माननी पड़ेगी क्योंकि इस बार सच्ची में ही Mahesh Babu के fans उनसे नाराज हो गए हैं। लेकिन दोस्तों आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे कि आखिर Mahesh Babu के fans उनसे नाराज क्यों हुए हैं, और फिर आप खुद ही कहोगे कि भैया ये नाराजगी तो बनती है, ऐसी नाराजगी तो fans और सुपरस्टार्स के बीच में होनी ही चाहिए। देखिए दोस्तों, जैसे कि आप सबको पता है कि Mahesh Babu की अपकमिंग मूवी SSMB28 की शूटिंग शुरू हो चुकी है और टॉलीवुड के प्रिंस Mahesh Babu इन दिनों अपनी मूवी SSMB28 को लेकर काफी बिजी भी चल रहे हैं और इस मूवी को डायरेक्टर त्रिविक्रम श्रीनिवास बना रहे हैं। और इधर इस फिल्म की शूटिंग में लगातार देरी पे देरी दिखाई जा रही है और काफी दिनों से ना तो इस मूवी को लेकर fans को कोई अपडेट दिया गया है और ना ही इस मूवी को लेकर कोई पोस्टर या फिर इस मूवी का टाइटल रिलीज किया गया है और यही कारण बन गया है Mahesh Babu के fans का उनसे नाराज हो जाने का। अब दोस्तों आप भी कहेंगे कि ये कोई कारण हुआ नाराज होने का, तो दोस्तों शायद आपको नहीं पता कि साउथ के सुपरस्टार्स और उनके फैन के बीच का रिश्ता कितना गहरा है और वो कैसे एक फैमिली की तरह रहते हैं। और साथ ही साउथ के fans और साउथ के सुपरस्टार्स के बीच की बॉन्डिंग बॉलीवुड के सुपरस्टार्स और उनके फैन के बीच की बॉन्डिंग की तरह नहीं है और इसीलिए जितना प्यार साउथ के सुपरस्टार्स को अपने फैन से मिलता है उससे दोगुना प्यार साउथ के सुपरस्टार्स अपने फैन को लौटाते हैं अपनी फिल्मों के जरिए और इवेंट्स के दौरान अपने फैन से रूबरू मिलकर। और दोस्तों यही कारण है कि जब अपने सुपरस्टार्स की तरफ से साउथ के fans को कोई भी अपडेट नहीं मिलती उनकी फिल्मों को लेकर तो वो थोड़े से नाराज हो जाते हैं अपने सुपरस्टार से, लेकिन जब भी उनकी मूवी की कोई अपडेट आती है तो वो बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते हैं और उस मोमेंट को फेस्टिवल की तरह एंजॉय करते हैं। मतलब कि साउथ के fans अपने सुपरस्टार से नाराज होना जानते हैं तो उनको बखूबी प्यार जताना भी जानते हैं। और दोस्तों ऐसा ही कुछ देखा गया है Mahesh Babu के साथ होते हुए। तो चलिए दोस्तों अब देखते हैं कि साउथ के fans की ये नाराजगी साउथ के सुपरस्टार Mahesh Babu तक पहुंचती है या नहीं, और जैसे ही पहुंच जाती है तो वो इसको लेकर क्या कदम उठाते हैं ये तो वक्त आने पर ही पता लगेगा। लेकिन दोस्तों क्या आप भी मेरी तरह Mahesh Babu की अपकमिंग मूवी SSMB28 को लेकर एक्साइटेड हैं? और अगर हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप अपनी एक्साइटमेंट दिखा सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर देना सब्सक्राइब। इसी के साथ मैं आपसे मिलता हूं बहुत जल्द अगली वीडियो में, तब तक जय हिंद।